तबलीगी जमात में शामिल हुए 700 विदेशी जमातियों के दसावेश सीज किये हैं बताया जा रहा है कि ये सभी 700 जमाती निजामुदीर मरकज में हिस्सा लेने आए थे ये सभी 700 जमाती अलग लग देशों के बताया जा रहे हैं पॉलिस ने सभी 700 लोगों के पासपोर्ट समय तमाम 10 अवेज अपने खाबजे में ले लिये हैं। पॉलिस ने सभी 700 लोगों के पासपोर्ट और जरूरी दस्तवेजों के पासपोर्ट से जांट के जाएं। पॉलिस ने सभी 700 लोगों के पासपोर्ट से जाएं। पॉलिस ने सभी 700 लोगों के पासपोर्ट से जाएं। और उस घोषना के बाद महाराष्ट कैसे दिखता है। मानने पदा मंत्री जी ने कल गोषना की 20 लाक करोड की पैकेज की। उनकी पहले से वो सपने दिखने में माहिर है। यह सपना नहीं हो। यह पहला में करना और जो पैकेज मिलेगा। उसमें महाराष्ट है सबसे ज्यादा रियूनी देश को देने वाला स्टेट है। मुंबई उसमें है। अर्थिक राजधानी बोलते हैं मुंबई को। मुंबई और महाराष्ट को सबसे अच्छा पैकेज मिले। अब मानते हैं कि महाराष्ट जिस तरीगे से रेवेन्यू दे रहा है या मुंबई आर्थिक राजधानी है। उन दोनों लिहाज में मुंबई और महाराष्ट दोनों जगों का ख्याल रखा जाना चाहिए। आर्थिक पैकेज के राजधानी है। यही मैं कहा रहा हूँ कि सबसे ज्यादा रियूनियों महाराष्ट देता है देश को। और सबसे लाज भी इस बार ज्यादा हुआ है वो मुंबई और महाराष्ट के रियूनियों का हुआ है। तो यह फिर आपको उर्जित आवस्ता निर्मान करनी होगी यहां मुंबई को महाराष्ट को तो पैकेज में भी ऐसा हिस्सा देना चाहिए।